प्रिये बेहनों और भायों, बेटे और बेटियों, हमारे देश के कई राज्यों में, कोरोना फिर से तेजी से फैल रहे हैं, अपने प्रदेश के कुछ जिलों में, इस सब्ताह तेजी से पोजेटिब केसेस की संख्या बढ़ी है, याद रखिए अपनी तुरंट साथ धान ना होए, तो कोरोना हम सब को संकत में डाल देगा, और जिलिए मेरी आपसे अपील है, प्रार्दना है, कोरोना से बचने के लिए, मोबट फेस मास्क लगाए, सुरक्ष दूरी बढ़ा के रखे, बाजार में भीड़ना होने दें, दुकान दार भी इसका धान टखे, बारकार साथ उन से हाथ धोते रहे, साबधानी में ही सुरक्षा है, प्रदेश के पांच जिलों में पिछले सब्कार से है, तेजी से पॉजिटिब केस बढ़ें गें, भोपाल, इंदोर, ग्वालिया, रतलाम, विदिसाथ, यहां कोरोना तेजी से बढ़ें, इसके फैसला किया है, कि 21 नमंबर की, रात दस बज़े से, सबेरे छे बज़े तक, रात प्री कालीन कर्फ्यू इन सेहरों में लगाया जाएगा, रात के दस बज़े से लेकर प्रात अच्छे बज़े तक, जब तक कोरोना के केसिस कमनी होती है, कर्फ्यू जारी रहेगा, इस कर्फ्यू के दौरान माल वहाग ट्रक की आवाजाही जारी रहेगी, सेक्टीज में काम करने वाले वरकर्स सेक्टियों में जा सकेंगे, हम नहीं यह भी तेह किया है, कच्छा एक से लेकर आठ तक के स्कूल बंद रहेंगे, नौ से लेकर बार्वी तक के विद्धार थी, विभाग के निर्देशों के अंसार केवल गाइडेंस के लिए स्कूल में जा सकेंगे, कालेज भी बंद रहेंगे, केवल बारकर्सन के लिए छात्रवा जाप आएंगे, हमने प्रदेश के सभी ये लोग ने 21 नमंबर को क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रूप की बैठक आउजित करने का फैसला किया है, जिले के कलेक्टर इन बैटकों को आईजित करेंगे और क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रूप आने वाले समय में बिवाह में या अन्य सामाजी के भार में कारिकमों में कितनी संख्या सहर में रहेगी कोरोना के संक्रमन की स्थिति को देखते हुए फैसला करेंगे हम ये भी फैसला क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रूप पे छोड़ रहे हैं कि यदि कहीं किसी मोहले या कारोनी में केजी से कोरोना का संक्रमन फैलता है तो वो मोहला या कारोनी कंटेंग्मेंट जॉन डिकलियर किया जा सकेगा और वहां से फिर आना जाना नहीं हो सकेगा सरकार अपनी तरफ से हर संभ़ प्रयाश करेगी मैं अपने प्री बेहनों और भाईयों से बेटे बेटियों से यह अपील करता हूं प्रार्जना करता हूं अपने लिए अपने प्रदेश के लिए अपनों के लिए अपने देश के लिए कोरोना की हर गाइटाइन अपालन करे साबधान रहे, सुरक्षित रहे बहुत बहुत धन्यवाद